नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel Ratan Baisa ki Rasoi में। तो आज की थाली कुछ स्पेशल है। वीडियो दोस्तों अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबाना ना भूलिए। घंटी वाला बटन दबाने से आपको नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो आज हम बनाएँगे स्पेशल कश्मीरी दम आलू, वो भी हम आपको बहुत ही ईजी वे में बनाना बताएँगे। तो यहाँ पे मैंने ये बेबी पोटैटोस ले लिए हैं, यानी कि छोटे-छोटे आलू जो आते हैं ना वो ले लिए हैं। अब इन्हें अच्छे से धो के इसका छिलका निकाल के इसे थोड़ा सा पोंछ लिया है। अब आप कोई भी चाकू या फिर टूथपिक या फिर फोक की हेल्प से इसके अंदर छेद कर दीजिए। इससे क्या होंगे ना, एक तो आलू अच्छे से फ्राई हो जाएँगे और मसाला जो है ना इन आलूओं के अंदर तक चला जाएगा। तो आपको इसे अच्छे से इसके अंदर छेद कर देने हैं। ये देखिए चारों ओर फोक की हेल्प से छेद कर देंगे। तो आलू हमारे रेडी हो गए हैं। अब हम यहाँ पे लेंगे एक पैन और पैन के अंदर डाल देंगे तेल। तेल मैंने यहाँ पे सरसों का लिया है, इसे बहुत ही अच्छे से गर्म करना ज़रूरी है। अगर सरसों का तेल कच्चा रह जाता है तो इसमें स्मेल आती है, तो खाने का टेस्ट जो है ना थोड़ा अच्छा नहीं आता है। आप चाहो तो नॉर्मल तेल में भी फ्राई करके ले सकते हो। तो ये आप देख रहे हो तेल में जो है अच्छे से धुआँ सा निकल रहा है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये आलू और गैस की फ्लेम को ना तो ज़्यादा हाई रखेंगे ना ही ज़्यादा लो रखेंगे, मीडियम फ्लेम पे इन्हें अच्छे से भून लेंगे। इसकी ग्रेवी बनाना बताते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। मैं रफली काट लिए हैं, कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर दिया है, तीखा वाला लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर दिया है, टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे नमक, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और धनिया पाउडर। यहाँ पे हम एक स्पेशल मसाला डालेंगे, ये है काजू का पाउडर और कलिंगर मगज का पाउडर, जो हम पाउडर बना के ना स्टोर कर देते हैं ताकि जब भी कोई ग्रेवी वाली सब्जी बनानी होती है ना तो इसको डालेंगे दो स्पून तो एकदम थिक सी ग्रेवी वाली सब्जी बनके तैयार हो जाती है। तो इन्हें हमने पीस के बना ली है इसकी ग्रेवी। इसमें हमने ना तो आल सॉरी अदरक ऐड की है, ना ही लहसुन ऐड की है, ना ही प्याज ऐड किया है। तो एक और जो है ये आलू हमारे तेल में अच्छे से फ्राई हो रहे हैं जब तक हमने ग्रेवी भी बना के तैयार कर ली है। तो आलूओं का अच्छे से सुनहरा कलर आने तक हमें इन्हें तेल में अच्छे से भून लेना है। आपको चेक कर लेना है कि आलू अंदर से पके हैं कि नहीं। अब इसके अंदर जो एक्स्ट्रा तेल है ना उसे बाहर निकाल देंगे और उसी तेल में हम थोड़े से खड़े मसाले, तेज़पत्ता, दालचीनी, जीरा, राई ऐड करके, थोड़ी सी हींग ऐड करके ये हम ग्रेवी इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा तड़का जो है तेज हो गया। तो इसे हम, ये राई वगैरह ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप ऐड कीजिए, वरना राई को स्किप कर सकते हैं। तो जैसे ही ग्रेवी में उबाल आएगा थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और ग्रेवी पकाते समय हमेशा ढक्कन लगा के ग्रेवी को पकाना है, वरना ग्रेवी के छींटे जो है ना उछल जाते हैं, फिर किचन क्लीन करना पड़ता है।
तो इसे हम अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे। ग्रेवी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, आपको किस टाइप की चाहिए, यानी कि थोड़ी सी थिक कंसिस्टेंसी की चाहिए तो थोड़ा अच्छे से पकाइए, थिक हो जाएगी। अब हमने जो आलू फ्राई करके रखे थे ना, उन्हें हम इस ग्रेवी के अंदर ऐड कर देंगे और गैस की फ्लेम को लो मीडियम रखते हुए तीन से चार मिनट तक पका लेंगे, जिससे क्या होगा ना, मसाला जो है सारा इन आलूओं के अंदर तक चला जाएगा। रेसिपी दोस्तों कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। कोई भी डाउट है तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। ढक्कन लगा के इसे अच्छे से पका लिया है और लास्ट में हम इसके ऊपर ऐड कर देंगे कसूरी मेथी। तो कैसा लगा वीडियो दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ज़रूर दबाइए। मिलते हैं नई रेसिपी में। धन्यवाद।